नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news, मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha की बगावत, दूसरी तरफ जेडीयू के अंदरूनी मामले में जो है बीजेपी भी कूद पड़ी है और Upendra Kushwaha की बगावत को सही करार दे रही है। बीजेपी के नेता प्रेम रंजन पटेल का कहना है कि Upendra Kushwaha ने जो बगावत किया है वो गलत नहीं है, उनका अधिकार है, क्योंकि Upendra Kushwaha एक बड़े नेता हैं, लिहाजा उनके साथ उसी तरह का व्यवहार जेडीयू को करना चाहिए था। देखिए बीजेपी के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल किस तरह जेडीयू की अंदरूनी लड़ाई में अपनी टांग घुसा रहे हैं।
Upendra Kushwaha जी केंद्र सरकार में मंत्री रहे हैं, बिहार में प्रतिपक्ष के नेता रहे हैं, तो Upendra Kushwaha जी का बड़ा कद है और उनको अगर लाए हैं तो ला करके उचित सम्मान देना चाहिए था। लेकिन ठीक उन्होंने कहा कि केवल संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाकर करके कोई अधिकार नहीं देना, वो सम्मान नहीं होता है। इसलिए Upendra Kushwaha जी ने पार्टी के अंदर जो एक छत्र राज चल रहा था या चल रहा है, केवल दो व्यक्ति, एक निर्णय करने वाले, दूसरा इंप्लीमेंट करने वाले व्यक्ति है, वो तो पार्टी है नहीं, व्यक्तिवादी पार्टी है। और उस पार्टी में ला करके Upendra Kushwaha जी को केवल झुनझुन्ना थमा दिया गया। इसी बात को तो उन्होंने कहा है, तो कोई गलत बात उन्होंने नहीं कहा है।
एक सवाल उन्होंने और कहा कि चौरानवे में जो lalu prasad yadav से nitish kumar हिस्सा मांग रहे थे, वही मैं nitish kumar से मांग रहा हूँ।
जरूर, जब 1990 में बिहार में जनता दल की सरकार बनी थी, उस सरकार में nitish kumar हिस्सेदारी मांग रहे थे। उसी हिस्सेदारी को लेकर करके 12 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को पटना के गांधी मैदान में कुर्मी चेतना महारैली हुई थी और उसके बाद समता पार्टी का गठन हुआ था। उस समय से Upendra Kushwaha जी उस पार्टी के अंदर में थे और लगातार पार्टी के काम को कर रहे थे। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मैं वही हिस्सेदारी मांग रहा हूं। हमारा भी योगदान है समता पार्टी से लेकर के जदयू तक के बनाने में। और सही बात है कि आज जो हिस्सेदारी लालू से अलग लेकर करके लव कुश अति पिछड़ा वर्ग के लोगों ने एक ताकत बनाई थी, वो ताकत आज धीरे धीरे कमजोर होता जा रहा है। वो ताकत आज हाशिए पर चला गया है। वो ताकत अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है। उसी की बात Upendra Kushwaha कर रहे हैं।
लेकिन rjd तो कह रही है कि आप लोग के सह पे इस तरह का बयान उन्होंने दिया है, हिस्सेदारी किस चीज की?
पार्टी के, उनके पार्टी के उनका मामला है, ये भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ मामला नहीं है। भारतीय जनता पार्टी सबको का सम्मान करती है और सबको साथ लेके चलने का काम करती है। nitish kumar जी ने भारतीय जनता पार्टी को धोखा देने का काम किया, नरेंद्र मोदी के साथ उन्होंने धोखा देने का काम किया और बिहार की आम आवाम को धोखा देने का काम किया। इस बात को Upendra Kushwaha जी लगातार उठा रहे हैं और उन्होंने कहा कि राजद के साथ क्या डील हुआ है ये सार्वजनिक कीजिए। जिस प्रकार से बातें आ रही है कि नीतीश को हटा करके के और tejashwi yadav मुख्यमंत्री बनेंगे, उनके नेता कह रहे हैं लंगड़ई सरकार है और सीधी सरकार हम बनाएंगे बहुत जल्द। तो बताइए कि आखिर क्या बातें होकर करके गठबंधन हुआ था, यही तो Upendra Kushwaha जी बोल रहे हैं।
और उनके काफिले पर कल हमला भी हुआ था।
ये हिजड़े लोग हैं, कमजोर लोग हैं, जो लोग लोकतंत्र में लाठी और पत्थर और गोली से आवाज को दबाना चाहते हैं। Upendra Kushwaha कोई साधारण व्यक्ति नहीं है जिनको आप जबरदस्ती जो है से उनकी आवाज को बंद कर दीजिएगा, वो बंद होने वाली आवाज नहीं है।